तो आज से हम लोग एक सेगमेंट चालू कर रहे हैं, हर वीक मैं इस वीडियो को दोहराता जाऊंगा, कि हम लोग कुछ ऐसी चीजों के बारे में देखेंगे, कुछ ऐसी चीजों के बारे में जानेंगे, जो हम लोग रोजाना देखते हैं, रोजमारा की जिंदगी में देख पुद्री डाकू होते हैं वो लोग आई पैचेस क्यों लगाते हैं ठीक है तो वो वीडियो उसी तरह से मैंने सूचा कि यह सेग्मेंट स्टार्ट करूंगा जिसमें मैं चार या पांच चीजों को लूँगा हर वीक एक एपिसोड इसका बनाऊंगा देखते कहां तक सक्सिस में शेर जरूर कीजेगा तो चलिए बढ़ते हैं आज का सेग्मेंट की तरफ क्या आपको पता है संडे को छुटिया क्यों होती है क्या आपको पता है कि काच के बिल्डिंग के पीछे का लॉजिक या उसके पीछे का साइन्स क्या है आईए हम लोग इस वीडियो में और भ ध्युक् Title की कांच के बिल्डिंग बने होते हैं ग्लास बिल्डिंग बने होते हैं तो इसके पीछे का लॉजिक क्या इसके का साइन्स क्या है यह चीज हमारे में आई है वेस्ट कंट्रीज से तो इन शहरों में तापमान होता है कम तो यहाँ पर ज़्यादा अच्छा बेनिफिट देखने को मिलता है कि दूप अंदर के फोर्ष वगर को गर्म करती है और काच जो होता है वो उस गर्मी को अंदर वाली गर्मी को बाहर जाने नहीं देता है तो वो एक तरह से natural room heater का काम करती है हलाकि इंडिया में बनाने की ज़रुवत नहीं है लेकिन फिर भी हम लोग कांच के building बनाते हैं और उसमें यूज करते हैं काले रंग कांच तो वो क्या करते हैं वो जादा धूप को जादा गर्मी को अंदर आने नहीं देती है और अगर आप उसमें AC यूज कर रहे हो या cooler यूज कर रहे हो तो अंदर का जो तापमान है यानि जो कम तापमान है ठंडक है उसको वो बाहर जाने नहीं देती है तो इस तरह से क्या होता कि वह अंदर का रूम जो तेम्परेचर जो होता वो कम होता और आपको ठांड लगती है, गर्मी जादा नहीं लगती है दूसरा जो है कि हम लोग रात को नाखून क्यों नहीं काटते हैं, आप लोग उने घर में सुना होगा बड़े बुडों से कि रात को नाखुन नहीं काटना चाहिए, रात को नाखुन नहीं काटना चाहिए, यह होगा, वह होगा, अप्शगुन होगा, यह खराब चीज है, इसके पीछे का लॉजिक क्या है, अब किसी समय में रहा होगा, यह मेरा मानना है, ठीक है, यह मेरा मानना है, इसके पीछे का पत्रा होता था जिससे नाखुन काड़ा जाता था तो वह होता था उससे क्या थो ज्यादा धारदार होता था लेकिन सेफ नहीं होता था और पहले तो विजली वैसी ही नहीं थी तो क्या होता था कि उससे हाथ कटने का या उंगली कटने का या नाखुन के साथ साथ चमडा भी कट जाने का डर रहता था इसलिए कहा जाता था किसी ने चालू कर दिया होगा कि नहीं राथ को नहीं कटना चाहिए बहुत सारे ऐसे countries जहां पर Friday को चुटी मना जाता है, आप Middle East में देख लो, South East में देख लो, वहाँ पर Fridays को चुटी मना जाता है, Sunday को क्यों? इसके पिछे का Science भी है, History भी है, और Logic भी है, तो History पहले जान लेते हैं, हमारे यहाँ पर 1889 से पहले, Sunday को चुटिया नहीं होती थी, उसके बाद एक महान व्यक्ति हुए, जिनका नाम था नारायन मेघाजी लोखंडे, ये पूने के आसपास के रहने वाले थे, इन्होंने एक Revolution स्टार्ट किया, कि हम लोगों को भी Sunday को, या कोई एक दिन, वीक में एक वीक आफ चाहिए, और उन्होंने एक Revolution स्टार्ट किया, 1881 में, और फिर जब अंग्रेज सरकार मानी, तो 1889 से Sunday का चुटि स्टार्ट हुआ, Sunday का ही क्यों? 1843 से ब्रिटेन में Sunday को चुटि मनाया जाता है, क्योंकि वहाँ पर Christian लोग ज़्यादा है, और Sunday को वो लोग Church जाते हैं, और भी बहुत सारे effective काम करते होंगे, तो Sunday को Church जाते थे, या उनका एक Lord's Day, जिसको बोलते है भगवान का दीन माना जाता है, जिस दिन इस्वामसीर का incarnation हुआ, रिकरेशन हुआ, तो उस दिन वो लोग Church जाते हैं, और इसी वीचे से जब अंग्रेजों को लागा कि नहीं, इंडिया में भी हमें छुट्टी देना पड़ेगा, ये लोग नहीं मान रहे हैं, तो उन्होंने क्या-क्या उसी Sunday को यहाँ पे imply कर दिया, कि चलो भई, अब आ अगर आप लोग देखो कि बहुत सारे मेडियलिस्ट कंट्रीज हैं, काउदी वगर हमें, फ्राइडे को छुटी होता है, क्योंकि वहाँ पे अधिक सर मुस्लीम हैं, और वो लोग फ्राइडे यानि जुम्मा के दिन नमाज अदा करने के लिए मस्जिद वगर में जाते है अब चौती चीज आती है, अटेस्टेड बाइ गैजटेड ओफिसर, अब भी बहुत सारे जगहों पर हमें गैजटेड ओफिसर से साइन कराना पड़ता है, अपने किसी डॉक्मेंट को वेरिफाई कराने के लिए, जैरोक्स को वेरिफाई कराने के लिए, ये आज से नहीं है, ये बैक दन जब ब्रिटिस गॉवर्मेंट थी और उस समय इंडियन उतने पढ़े लिखे यानि पढ़े लिखे तो थे लेकिन हिंदी और संस्कृत में और इंग्लिश को उतना बोलचाल जादा नहीं था, तो उन्होंने क्या कि इंग्लिश डॉक्मेंट जो भी सरकारी उन्होंने जारी करना स्टार्ट किया, वो इंग्लिश में होता था, और उसको गाउवालों से या फिर गाउवाले का जो डॉक्मेंट वो लोग ब्रिटिश सरकार दिया करते थी, तो उनको इंडियन पर भरोशा नहीं था, तो वो अपना जो गैजेटेट अफिसर एज वह क्या आपको पता है, इंडिया में सूट जो हम लोग पहनते हैं, सूट पहनने का ट्रेंड कहां से स्टार्ट हुआ, ये भी देखा देखी वाला सिस्टम है, इसके पीछे भी वहीं लॉजिक है, कि वेस्ट कंट्री में जहां पर टाइमप्रेचर कम होता है, वहां पर वो ल इंडिया में ऐसे ही कर्मी जादा है, इंडिया में ऐसे ही humidity जादा है, यहां पर पहनने का आउचित्य बहुत कम लगता है, लेकिन फिर भी एक style icon बन गया है, सब लोग पहनते हैं, कहीं पर भी आते जाते हैं, तो चलता है, तो आज तक के लिए बस इतना ही, आपको ये वी जाए भारत